मॉर्निंग बच्चों, आज हम हिंदी व्याकरण में आपका अपठित गद्यांश के बारे में पढ़ेंगे, है ना? और अपठित गद्यांश क्या होता है? वह गद्यांश जो आपकी पाठ्य पुस्तक से नहीं लिया गया होता है है ना? और जो आपका पढ़ा हुआ नहीं होता है मतलब अपठित हो, पढ़ा हुआ ना हो, ठीक है? जो गद्यांश है अपठित गद्यांश, उनको जो लिखने हैं, हल करते समय हमें कौन कौन सी बातों का ध्यान रखना चाहिए, वो मैंने यहाँ पे कुछ पॉइंट लिखे हैं, है ना? गद्यांश को आपको, जब आपको गद्यांश दिया जाता है, इसको दो तीन बार ध्यान से पढ़ें, है ना? फिर उसके मुख्य बिंदु, जो मेन मेन पॉइंट होते हैं, उनको आप लेखांकित कर लें, है ना? फिर जो आपको प्रश्न में जितना पूछा गया हो, जैसे आपसे कोई प्रश्न पूछा गया हो, है ना, कि आपको उतना ही उसका आंसर देना चाहिए। आप लोग क्या करते हैं, पूरा गद्यांश में, है ना, वो आंसर का जो लाइन मिलती है उसके ऊपर से नीचे तक पूरा आप निशान लगा के पूरा लिख देते हैं। आपको प्रश्न में जितना पूछा जाता है केवल आप उतना ही उसका उत्तर दो, ठीक है। उत्तर अपने सरल शब्दों में दे सकते हैं, है ना, वाक्यों का प्रयोग भी कर सकते हैं आप अच्छी तरह से, है ना। उत्तर में कोई भी विचार अपनी ओर से नहीं मिलाना चाहिए। आपको क्वेश्चन जो पूछा गया केवल आप उसका ही आंसर देना चाहिए, है ना, अपनी ओर से कुछ नहीं मिलाना चाहिए। शीर्षक का संबंध गद्यांश के मूल भाव से होना चाहिए। आपको मैं कई बार होता है ना, टॉपिक दिया होता है कि इसका शीर्षक लिखिए, शीर्षक मीन्स उसका कि आपको जो मेन, जो जिस बारे में आपको टॉपिक के बारे में दिया गया है, है ना, जो मूल विषय के बारे में जो चीज़ दिया जाता है गद्यांश में, जिसके बारे में बात की जाती है, केवल वही शीर्षक उसको लिखना चाहिए, उसका नाम लिखना चाहिए शीर्षक में, है ना, है ना। अब देखो मैंने यहाँ पर एक अपठित गद्यांश लिया है, है ना, तो इसको मैं पहले पढ़ रही हूँ, फिर आप इसको आंसर भी देंगे इसमें, ठीक है। कोयल को संस्कृत भाषा में कोकिल कहते हैं। इसका आकार घरेलू कौवे की तरह होता है। कोयल की पूंछ लंबी होती है। मादा भूरे रंग और नर चमकीले काले रंग का होता है। नर कोयल कुकू करके बोलता है, उसकी यह आवाज़ मधुर लगती है। गर्मी के मौसम में यह आवाज़ अधिक सुनाई पड़ती है, क्योंकि सर्दियों में कोयल गर्म प्रदेशों में रहने चली जाती है। इसका कारण यह है कि इसके अंदर अधिक सर्दी बर्दाश्त करने की क्षमता नहीं होती है। महाराष्ट्र, गुजरात और दक्षिण भारत में यह प्रत्येक मौसम में दिखाई देती है। यह अपने आहार में फलों का सेवन अधिक करती है। इसके अंडे आकार में कौवे के अंडे से छोटे होते हैं। उनका रंग हरा होता है। मादा कोयल कौवे के घोंसले में अपने अंडे रखती है। कौवे उसके अंडों को सेते हैं। मादा कोयल अपने अंडों को स्वयं नहीं सेती, है ना। आपने ये सब पढ़ा आपने, इसको आपने ध्यान से पढ़ा ना। अब देखो पहले ही क्वेश्चन में इसमें बना लेती, जैसे बना दी दिया हुआ है। कोयल को संस्कृत भाषा में क्या कहते हैं, अभी आपने पढ़ा था, तो आप सिंपल सा आंसर लिखेंगे, कोयल को संस्कृत भाषा में कोकिल कहते हैं, है ना। इसकी आवाज़ सिर्फ गर्मियों में क्यों सुनाई देती है, बताओ क्यों सुनाई देती है?
है ना? क्योंकि सर, आ, क्या है? क्योंकि सर्दियों में यह गर्म प्रदेशों में रहने चली जाती है। पढ़ा था ना अभी हमने, है ना? क्योंकि यह क्या है, सर्दियों में कहाँ चली जाती है? गर्म प्रदेशों में, जब गर्म होता है ना, उन वाले प्रदेशों में चली जाती है। अपने आहार में किसका सेवन अधिक करती है? अभी मैंने आपको पढ़ के बताया था, बताओ क्या था वो, क्या करती है? फलों का। अभी आया था ना इसमें, फलों का। तो आप क्या लिखोगे? अपने आहार में ये फलों का सेवन अधिक करती है। इसके अंडे कौन सेता है? अभी मैंने पढ़ा था, कौन सेता है इसके अंडे? अपने अंडे कहाँ देती है ये? कौवे के घोंसले में देती है। और कौवा सेकता है अपने अपने अंडे स्वयं नहीं सेती, बल्कि इसके अंडे कौन सेता है? कौवा सेकता है, है ना? ठीक है, है ना। एक और काव्यांश देखो जरा। तो एक जंगल में क्या था, एक बेर के पेड़ पर कौन रहती थी? गिलहरी रहती थी। वह बड़ी क्या थी? मेहनती थी। वह बरसात का मौसम आने से पहले ही अपना भोजन जमा रखती थी। उस पेड़ के थोड़े ही दूरी पर एक खरगोश रहता था। वह हर समय शरारतें करता था, पर बड़ा आलसी था। वह सिर्फ दूसरों का भोजन चुराकर खा जाता था। धीरे धीरे बारिश का मौसम आ गया। खरगोश ने तो अपना घर बनाया ही नहीं था। झाड़ियों में पानी भरने से अब उसके लिए रहने के लिए जगह भी नहीं थी, है ना, बची थी। बारिश में ज़बरदस्त भीगने पर उसे ठंड लगने लगी। वह गिलहरी के पास पहुंचकर बोला, गिलहरी बहन, मुझे माफ़ कर दो, मैंने बहुत आलस किया और अब इसका दंड भुगत रहा हूँ, कृपया मुझे बचा लो। गिलहरी ने उसे माफ़ कर दिया और अपने घर ले गई, उसे खाने के लिए भोजन दिया। आज से खरगोश बदल गया था, है ना। ये आपने पढ़ा। अब आपका सिंपल से इसमें लाइन क्वेश्चन पूछा है, गिलहरी कहाँ रहती थी? <clears throat> गिलहरी कहाँ रहती थी? सॉरी, गिलहरी कहाँ रहती थी? एक जंगल में बेर के पेड़ के नीचे गिलहरी रहती थी। खरगोश का स्वभाव कैसा था? बहुत आलसी था। खरगोश का स्वभाव कैसा था? आलसी था। गिलहरी बारिश में आने से पहले क्या करती थी? बताओ क्या करती थी गिलहरी? अप, अपने घर में महीनों से पहले भोजन इकट्ठा करती थी। महीनों से ही अपना हर मौसम में अपना खाना इकट्ठा करती थी। बारिश के मौसम में खरगोश को क्या हाल हुआ? बताओ क्या हाल हुआ था? झाड़ियों में पानी भरने से और वो कहीं भी नहीं रह सकता था, क्योंकि उसके सारे जो झाड़ियों में रहता था वहाँ सब जगह पानी भर गया था, है ना। आसान, यदि आप इसको पढ़ोगे तो इस तरह से आप आंसर दे सकते हो। अपठित काव्यांश में आपका अपठित काव्यांश में, है ना, काव्यांश क्या होता है? जो कविता होती है ना उसको बोलते हैं, है ना। और काव्यांश को भी आप दो तीन बार पढ़ेंगे और तब उसका आंसर लिखना चाहिए। और प्रश्नों के उत्तर काव्यांश के आधार पर ही देने चाहिए, लेकिन आप कविता की तरह नहीं लिखोगे, उन्हें अपने शब्दों में वाक्यों में प्रयोग करके लिखोगे, है ना। ऐसे नहीं कि आप पूरी पोएम में से ही लिख दिया। जो क्वेश्चन पूछा जाता है उसको आंसर आप वाक्य बनाकर अपने शब्दों में लिखोगे, ऐसे नहीं कि कविता की तरह ही लिख दिया, है ना। यहाँ पे मैंने एक अपठित गद्यांश लिखा है, मैं पढ़ रही हूँ उसको। एक काबुली वाले की की कहते हैं लोग कहानी, लाल मिर्च को देख भर गया उसके मुंह में पानी। सोचा क्या अच्छे दाने हैं, खाने में बल होगा, यह जरूर इस मौसम का कोई मीठा फल होगा। बोला लाल लाल पतली छीमी हो चीज़ अगर खाने की, तो हमको दो तोले छिमिया फ़कत चार आने की। हाँ यह तो सब खाते हैं, है ना? कुंजिन बोली बेचारी, और सेर भर लाल मिर्च से भर दी उसकी झोली। जैसे ही मिर्च जीभ पर रखी, उसने ज़ोर दिखाया, मुँह सारा जल उठा और आँखों में जल भर आया। ठीक है, ये आपकी पोएम है है ना? इसी से मैंने आपको क्वेश्चन लिखे हैं। जब काबुली वाले ने लाल मिर्च जीभ पर रख ली, रखी तो क्या हुआ? ज़ोर से उसे क्या लगी? जब काबुली वाले ने लाल मिर्च जीभ पर रखी तो उसकी सारी मुँह, क्या उसका सारा मुँह जल उठा और आँखों में पानी भर आया। आप इस तरह से आंसर दोगे, ऐसे नहीं कि आप इस पर लिख लोगे पूरा लाइन लगा के, ठीक है? काबुली वाले ने कुंजीर से कितने पैसे की लाल मिर्च की छिमियाँ तोलने के लिए कहा था? बोलो, दो तोले की, है ना? तो आपके लिखोगे, काबुली वाले ने कुंजीर से तीन, कितने पैसों में? दो तोले पैसों की लाल मिर्च छिमियाँ तोलने के लिए कहा था। काबुली वाले ने लाल मिर्च को देखकर क्या सोचा? काबुली वाले ने लाल मिर्च को देखकर सोचा कि ये क्या है, मीठा सा कोई फल लगता है सुंदर सा, जिससे खाकर क्या होगा, मेरे को बहुत ज़्यादा मेरे पे ताकत या मेरे पे बल आ जाएगा, है ना। आ, आ, काबुली वाले के मुंह में क्या देखकर पानी आ गया? लाल मिर्चों को देखकर उसके मुंह में पानी आ गया। पद्यांश के लिए उचित शीर्षक चुनिए। आप इसके लिए क्या शीर्षक लिखोगे, किसके बारे में बात हो रही है? या आप लाल मिर्च लिख सकते हैं, है ना, या काबुली वाले, काबुली वाला लिख सकते हैं। आप कोई भी शीर्षक इसका नाम दे सकते हैं जिसमें दोनों चीज़ों की बात हो रही है, काबुली वाले की भी बात हो रही है और लाल मिर्च की भी बात हो रही है। तो आप इनमें से कोई भी शीर्षक इस पद्यांश के लिए दे सकते हैं, ठीक है। आप इसी तरह से इसको आप एग्ज़ाम में अच्छी तरह से पढ़कर आंसर दोगे, उत्तर दोगे। धन्यवाद।